स्वागते बच्चो एक बार फिर से आपके अपे चनल ब्रेन कनेक्टर में तो कैसे हैं आप लोग आसा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत मस्त होंगे जबर्जस्त होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और पढ़ाई के ही सलसले में एक और अच्छा सा वीडियो मैं ले के आया हूं आप लोग के साथ जो क्लास्टेंग फिजिक से बिलॉंग करता है चैप्टर और आप लोग उसको बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं लोग पढ़ेंगे उसके पार्ट को ठीक है उस अप्लिकेशन पार्ट में क्या है कि atmospheric reflection क्या होता है ठीक है twinkling up stars कैसे होता है ठीक है क्यों stars हमें सा twinkle करता रहता है ठीक है इसके बाद delayed sunset and यह पढ़ेंगे हम लोग advanced sunrise and delayed sunset पढ़ेंगे ठीक है तो यह topic आज अब लोग पढ़ेंगे twinkling atmospheric reflection क्या होता है twinkling up the stars क्या होता है एडवांस संसेट एडवांस संसेट क्या होता है क्यों होता है कैसे होता है ठीक है बने रहे बहुत ही कम समय मैं मैं आपको इस concept को आपकी दिमाग में उतारने की कोसिस करूंगा ठीक है चलिए बीना देरी के सुरू करते हम लोग इस टॉपिक को तो सबसे पहले अगर हम लोग हेडिंग को देखें तो हेडिंग में ही लिखा हुआ है क्या कि atmospheric reflection ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि मतलब जो रिफ्रेक्शन atmosphere के द्वारा हो उससे हम लोग क्या कह सकते है atmospheric reflection ठीक है नॉर्बन एंचाइड की डिफिशन यहां पर अब देख सकते हैं तर रिफ्रेक्शन अब द लाइट कास्ट बाइड अर्थ atmosphere और और अर्थ में क्या क्या है having air layers of वैरिंग अप्टिकल डेंसिटी इस काल atmospheric reflection ठीक है क्या हुआ इसका मतलब कि जो भी atmosphere के द्वारा reflection होता है उसे हम लोग क्या कहते है atmospheric reflection और यह reflection होता कैसे तो चलिए समझते हैं देखिए अपना क्या है अर्थ है ठीक है अभी अब लोग reflection के बार में आप लोग को idea होगा ही क्योंकि reflection का यह क्या एक application है reflection कहां होता है reflection रेर मीडियम टू डेंसर मीडियम में होता है ठीक है मालीजे यह कोई मीडियम है यह आप लोग पड़े होंगे और यह क्या है आपका कोई भी दूसरा मीडियम है यह मीडियम है और यह क्या मीडियम टू मालीजे वाटर है मैं तो क्या ये रेरर और ये क्या देंसर रेर कैसे है इसके पार्टिक्लव्स दूर दूर है और elf चैसे इसके पासिकल चैसे तो जब यहां से कुई रइफ लाइट आता है और यहां पर लोग लोग नॉर्माल बनाते हैं प्रहेर फॉर्म्क भान कयो जाता है तो यहां पर अगर गुंगा तो यह क्यों जाएगा यह नौर्मल की तरफ क्यों में जाता है तो र thoughtful मतलब किया होता है टीदर की दिरफ तो उसी कंवल लोग क्या करते आरे डिफ्रेक्शन आप लाइड ऐसे ही ठिक प्रॉसेस होता है एक सूर्स है क्या सեղ क्या सबस्यों सब्सक्रिद मैं सबर्गम से एनर्जी एल यह यहां से लाइड गैसे से बना एक atmosphere है तो यह क्या डेंसर मेडियम है ठीक है अब गैसे जैसे जैसे हम लोग अपने atmosphere से मतलब जैसे अर्थ से उपर होते जाएंगे वैसे आपको मतलब रेयर मीडियम मिलते यह सारी लेयर है कई सारे आप लोग पढ़े होंगे तो जैसे जैसे आप उपर चलते जाते हैं तो वहां पर रेयर मीडियम मिलते जाता है और जैसे जैसे अर्थ के क्लोज आते हैं क्योंकि यह जो atmosphere है यह various of the gases से मिल के बना हुआ आपको atmosphere है हमारा तो इसमें क्या होता है कि जैसे जैसे यहां से सोर्स से लाइट आता है ठीक है तो यह क्या होता है ठीक है जैसे यहां पर मैं बता के बताया क्या होँ आपको तो रिफ्रेक्षन जब और से जब किसी भी डैंसर मीडियुम मैं एक इसी तो यहाँ चै하기 लाइजी तो यहां पर आइगी तो क्या होगा अब यहांपे आपको ऐत्मास्पियर मिलीग ठीकए अब अब यहां पर आने के बाद यह क्या होता है यह एसे बेंट हो जाता है ठीक है यह बेंट हो जाता है इसको लोग क्या बोलते हैं जब एक्मोस्फियर में आने के बाद कोई लाइट क्या हो जाए बेंट हो जाए उसको लोग बोलते हैं इसको लोग याद कर सकते बहुत इजी डिफिनिशन है अब यह क्या है अलग अलग प्रकार के अप्टिकल डेंसिटी स्वाई यहां पर गैसे की ठीक है आपको आयोप आपको यह समाझ में आया कि एट्मास्फियरिक रिफ्रेक्शन क्या होता है अब देखे एट्मास्फियरिक रिफ्रेक्शन में दो एप्लिकेशन है जैसे आपको यह अच्छार कोश्चन में आता है वन या सकता है आपको दो नंबरें में लिखने के चाहिकर देंगे कि अपता फिक्राइफ यह बताई आप से पूचेगा कि अद्वांस अनराइज डिलेर संसेट इस अप्लिकेशन और बता देंगे यह किसकी खारण होता है यह क्यों भूब तो बताएंगे क्या एटमास फेरिक रिफ्रेक्शन जब भी आप से पूझेगा कि एडवांस संड्राइज एंडिलीर संसेट कब होता है किसके वज़े से होता है तो यह बताएंगे आप किसके वज़े से समझेंगे कि यह क्या होता है क्यों होता है तो कारण तो इसका एक ही है कि यह इसको और अच्छे से समझते हैं फिलाल आप इसको बना सकते हैं नोट कर सकते हैं फिर हम लोग देखते हैं उस टॉपिक को आए बच्छों समझते हैं कि यह ट्विंकलिंग अप दे स्टार्स कैसे होता है ठीक है क्या कारण है ठीक है और अगर आपको अगर कोशन आ जाए आपको वाई डू स्टार्स ट्विंकल तो आप क्या एंसर लिखेंगे ठीक है तो सबसे पहले तो हम लोग समझने कि यह ठीक्षन जब पड़ेंगे Jah के तो जब आप एक लकडी को डालते हैं तो लगडी क्या अं को डालते है तो कोईन अपने जो पूजिशन रियल पूशिशन होता है ऑगी में वो डिखाई देता है ठीक यह ज़िशिये जो अपने पूजिशन से क्या होज दिखाई देती हैं हट जाती है कहीं और दिखाई देती है ठीक है जैसे कोई बाल्टी में नीचे होता है बिल्कूल तल में लेकिन वह उपर दिखाई देता है लकडिक क्या टूटी वह दिखाई देती है वैसे ही यहां पर जो सन होते हैं या फिर स्टार्स होते हैं वह अपन पोजिशन है और इसका क्या रियल पोजिशन जो इससार जो स्टार इसका होता है जब यहां से जब आता है सन का तो यह यहां पे यहां सब्सक्रार को है कैसे सब्सक्राइबर देख तो यहां तो चीज इए पर यहिए कि दूबरा एब और देखते ऊपर वैसे क्या होता है रिफ्रेक्षन के द्वारा यह दिखाई देता है ठीक है खिक यह होता है कि सब्सक्राइब कहानी कि जब भी आप से पूछा गहागा कि यॉस्टार टिंकल ठीक है तो आप स्टार है क्या एक काम कर रहा है ठीक है जाँ पॉइंट मतलब जहां से लाइट आ रही है ठीक है एक इसो चाहिए है ना हमें लाइट आने के लिए में रखके रोटेट करते हैं और आगर रोटेट कर रहा है तो इस से हूपर के एक्वास्फियर क्या होते हैं रोटेट करते रहते हैं अब इसका atmosphere अगर rotate कर रहा है तो हो क्या जाता है इसके साथ कि जो मालीजे की अगर यहां पे star है आपका ठीक है और यहां पर है तो यह क्या हो अभी यहां पे atmosphere बदला तो तो यह क्या हुदा इसके बदलते जाते हैं इसमें और इंवाल हो जाते हैं अभी कोई क्लाउड आ घया ठीक है कोई डस्ट पार्टिकल आ गया ठीक है उस पॉइंट सोर्स के आगे या फिर कोई कि हां क्लाउड डस्पाटिकल यह सारे मेजर फेक्टर रूल करते हैं जो स्टार को ट्विंक्लिंग में हैल्प करता है और वैसे भी यह जो एक्मोस्पीर है यह सबसे ज्यादे जब यह ऑप्टिकल इसके डिफरेंट ऑप्जिकल डेंस्टी पर जब लाइट आती है तो कभी यहां पर इस्टार दिखाई देगा कभी यहां दिखाई देगा ठीक है तो यह इसकी घूमने के करण यह ऐसी चीज़े देख देख दो बिलती है तो यहां पर लिखाव भी हुआ है कि डेविएटिंग फ्रॉम इट्स पाथ अपरियंट पोजिशन अप दे स्टार कीव सें लेकिन सब्सक्राइब कर अपनाव बंद्द आरम और समय रही क्यों होता है ऐसे क्यों करता है क्योंकि लायट सब्सक्राइब हैं काफी सारे अर्शन हो जाते हैं अर्शन मतलब बाधा जाते हैं और जिए तो यह क्या होता है पो कभी दिखाई जैता है कभी दिखाय के तरह इस वखेसे रहता है तो देखें यहां पर में मैंर्सन की तो दिश्वा कंदिशन किन ब há laughs atmosphere क्योंकि इसका physical condition atmosphere का ऐसा ही है इस नौट stationary यह फिक्स नहीं है हिस्स दे एमांट अफ लाइट इंटर्स अवर आई तो जो भी amount of light हमारे आखों में आता है fluctuate sometimes bright and sometimes dim ठीक है तो कभी-कभी bright दिखाया दिता है कभी-कभी निम दिखाया दिता है this is twinkle effect of the stars तो यह क्या है यह हमारे atmospheric reflection की कारण होता है और atmosphere में जब अर्थ अपने एक्सिस पर rotate करता है तो उसके साथ साथ उसके surroundings भी उसके atmosphere भी rotate करते हैं और due to different different optical densities of the atmosphere light deviated its path and when the light deviated its path then it appear sometime bright and sometime dim okay तो यहां पर light आता है और उसके बाद क्या होता है यह अपने जगे पर ही मतलब वो तो sun star तो जहां पर है star यहां पर है ठीक है पर हमें दिखाई यहां पर देर है क्योंकि हमें हमेसा ही तो हमें तो यह नहीं ही पता है कि अगर यहां से reflection हुआ तो यहां पर राइट गया रिफ्रेक्चन लॉब यहां पर ठीक है तो हमें क्या पता लग रहा है यह light तो ऐसे आरी यहां पर स्टार यहां पर तो यह और अगर हम यहां पर तो ऐसे अगर light आएगी तो हम क्या मानेंगे कि Light स्टार यहां पर हम यह जानते हैं कि यहां पर है तो यह कारण होता है यहां पर कभी दिखाई देती है कि सबसे में रोल जो प्ले करता है वो क्या करता है हमारा जो इसकी ऑप्टिकल डेंसिटी है इसके वजए से क्या होता है यह समझ में आया कि क्या होता है कि किसे कहते हैं और कैसे इसका हम लोग एंसर लिखेंगे अच्छा कोशन है हमें सब पूशा जाता है तो इसको आप लोग प्रिपेर कर लेंगे कि ऐसा क्यों होता है अब स्यर्वां सन्राइज डिलेट संसेट आएज मत्त surfing क्या होताय कैसे होता है एडवां संतों पहले स्केमि क्या होता है है पहले ही फेली हो जाना अग düny一樣 συνसेत मतलब सुरियस्ट होना ठीक है मतब जो सुन है वह बाद में डूब रहा है और सुबह पहले ही निकल जा रहा है अईसा क्यों हो रहा है और क्या होता है यहां पर आप यहां पर होता है कि आप देख रहा है और आसमान खतम हो रहा है और वहां पर धरती मिल रही है जब दूर तक प्लेन एडिया को देखेंगे जैसे आप समुंद्र की तरफ देखेंगे सम्द्र जो है वासाथ कि मिल रहा है तो ओसे तल्व क्या बोलते है कि अब यहां पे है इहां पर यहां पर और यहां पर हम लोग हैं तो यहां पर क्या इसके एक चरत्र त्रफ एैट्मस्पियर है और और ऩांफियरिक और छो यहां पे ADBE हें हो कहा आपको अग्ए है उसके बाद सबीचनराइज हुआ नहीं है पर यह इसका लाइट आपको तका आ जा रहा है और इसका क्या और एक वर्चूला इमीजी यहां बन जा संर्ड हों चुका है पहले ही ठीक है जिसको डिफ्रेक्षिं के दोहारा टीखाई देता है तुसके दोहारा रिफ्रेक्षिंव होता है तो इसको पता लगता एक यहां हिए यहाँ पर दिखाए देता है अब यहीं के सब्सक्राइब मलतल्ड कैने होजाता है लेकिन यहाँ से Tomorrow's we go 210 सब्सक्राइब कर énormément कोक्ते है जिए मेराइक और यहां और यहां पर यहां से जब नीचे चला गया तो यहां से भी तो लाइट निकलेंगी निकलेंगी और यहां से रिफ्रेक्शन होगा यह रिफ्रेक्शन होता है उसके बाद पिर क्या होता है तो जब यहां पर हमें लाइट दिखाई दे रहे हैं तुम लोग तो यहीं समझें कि क्या है क्योंकि सास्थ क्या देखते हैं और यह प्रपरटी तो होती यह हुता है बढ़ जाता है तो बड़ जाता है दिन मतलब रात का चार मिट क्या हो जाए घट जाता है तो इसी को बोलते है क्या एडवांस सन्राइज एंड डिलेट संसे यहां भी लिखा भी होगा एक्चुल सन्राइज हैपन्स वें दो सन इस बिलो दो हर्जिन इन दो मॉर्निंग ठीक है यह हर्जिन की नीचे रहता है लेकिन फिर भी क्या पता लगता है कि उदय हो चुका है दरेज अब द लाइट फ्रॉम द सन विलो द हर्जिन रीच आउर आइस बिकास अब दर रिफ्रेक्शन अब द लाइट सिमिलरली द सन कैन भी सीन फ्यू मिनिट आफ्टर द एक्ट्वल संड तो मतलब उसी प्रपर्टी के ह इंक्रीज वाइं फॉर मिनिट तो इस तरह से जो डियूरेशन होता है चार मिनिट बढ़ जाता है तो यह अगर आप से कोई पुछेगा कि वाई द एडवान संसर राइज एंड डिले संसेट हैपन तो आप यह एंसर लिख सकते हैं और ऐसे आप फीगर बनाएक उसको संभ संसेट क्यों होता है तो यह आपको पसंद आया हो अगर वीडियो तो जरूर इसको लाइक करिए अपने फ्रेंज को सेयर करिए बहुत ही कम समय मैं मैं अच्छे तरीके से समझाने की कोशिज क्या हूं और और अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो ऐसे वीडियो बनते रह झाल